नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi। और आजकल प्यार थोड़ा सा कम लग रहा है क्योंकि अब जो राशिफल देखने वालों की संख्या थोड़ा सा घट रहा है। हालांकि अभी बहुत सारे लोग हमारे मित्र त्योहारों में इधर उधर सब छिटके होंगे, अभी फेस्टिव सीज़न है तो ये भी एक उम्मीद हम करते हैं। लेकिन आप लोगों का स्नेह जब ज़्यादा मिलता है तो यकीन मानिए जैसे संजीवनी सी प्राप्त हो जाती है। तो उम्मीद करते हैं कि आप सबका स्नेह ताउम्र हमारे साथ यूं ही बना रहेगा। आइए पंचांग की बात करते हैं। आज दिनांक 16 अक्टूबर है और दिन बुधवार है। कार्तिक कृष्ण तृतीया तिथि है आज। चंद्रमा मेष राशि में लगभग रात तक रहेगा। नक्षत्र भरणी और योग आज का सिद्धि। तदनुसार दिनांक 16 अक्टूबर दिन बुधवार। राहु काल का समय दोपहर 12 बजे से एक बजकर तीस मिनट तक राहु काल अशुभ समय होता है। गुलिक काल का समय सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक अच्छा समय होता है। गुलिक काल में कार्य बनने चाहिए और बनते भी हैं, ऐसा शास्त्रों का मत है। आज से अब हमसे आप गाजियाबाद में मिल सकते हैं दीपावली तक। दीपावली का त्यौहार कुछ विशेष सिद्धियों और प्राप्तियों का होता है। दीपावली के आसपास में किए गए उपाय बेहद सफल और सिद्ध होते हैं। अतः अगर आप जन्मांक का विश्लेषण कराकर कुछ विशेष उपाय से अपने उपस्थित योगों को समय से घटित करवाना चाहते हैं तो ज़रूर संपर्क करिएगा। नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं। फ़ोन ना उठ पाने की स्थिति में व्हाट्सएप जरूर किया करें, जितने भी नंबर चल रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं मेष से लेकर के मीन तक का आज का राशिफल। मेष राशि, दिन बेहतर जाएगा, पढ़ाई में मन लगेगा, रुके कार्य आपके बन जाएंगे, कोई दोस्त बहुत मददगार होगा। व्यापार की स्थिति अच्छी रहेगी, बिजनेस में कुछ विशेष लाभ के अवसर बनेंगे, दोस्तों की मदद से निवेश का लाभ होगा, व्यापार फैला सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में थोड़ी सी आज झिकझिक हो सकती है, किसी कलीग के साथ या किसी महिला बॉस के साथ। महिलाओं को भी आज मेष राशि वाली बहुत सावधान रहना है, मानसिक चिंता की स्थिति आ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छा रहेगा, समय अनुकूलता का पर्याय बनेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन के भी चांसेस लग रहे हैं। दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा कलहपूर्ण रहेगा। दाम्पत्य जीवन संभालने की कोशिश करिए। दाम्पत्य जीवन में कुछ मानसिक चिंता की स्थिति भी आ सकती है। आज लव लाइफ अच्छा है। लव लाइफ में आज ठहराव आएगा। लव लाइफ की बहुत बड़ी बड़ी समस्या का समाधान होगा। आज मेष राशि वालों को स्वास्थ्य के मामले में बैक की दिक्कत है, घुटने की तकलीफ है और आंखों की समस्या है। क्या आपको विशेष उपाय करना चाहिए? आज का दिन बेहतर करना चाहते हैं तो आपको बस एक विशेष ध्यान देने की बात है। बजरंग बली को ध्यान करके ओम हंग हनुमतये नमः का तीन बार जाप कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज किसी अजनबी पर भरोसा नहीं करना है। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन बेहतर करने का और बेहतर करने का उपाय हरा रंग धारण भी कर सकते हैं। हरा रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, हर लिहाज से शुभता बनी रहेगी। कुछ स्थितियां आपके पक्ष में हैं। पढ़ाई में मन लगेगा, रुके कार्य बन जाएंगे। आज बिजनेस में उन्नति होगी, घाटे की भरपाई होगी, दोस्त मददगार होंगे। आज प्राइवेट सेक्टर वालों को वाहन का सुख मिलेगा। अचल संपत्ति के विवाद से बाहर निकलेंगे। आज पिता का सानिध्य प्राप्त होगा। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए थोड़ी सी दिक्कत है आज। नौकरी में उठा पटक रहेगा, कोई बड़ी जिम्मेदारी हाथ से जा सकती है। आज का दिन कुछ बड़बोलेपन के शिकार होने का भी है गवर्नमेंट सेक्टर में। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ रिश्ता मधुरता की तरफ बढ़ रहा है। पति पत्नी के बीच तनाव कम होगा। उपाय के तौर पर कुछ ठोस बताने वाला हूं, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। लव लाइफ की बात कर लेते हैं तो आज लव लाइफ में स्थिति डामाडोल तो होगी, लेकिन शाम आते आते आप सॉल्व करेंगे बहुत बड़ी समस्या को। शादी की चर्चा कर सकते हैं। आज वृषभ राशि वालों के लिए स्वास्थ्य के मसले पर बुखार से कुछ उलझे उलझे रहेंगे। पेट अर्थात डाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय के तौर पर वृषभ राशि वालों को आज स्वयं पर बहुत मजबूत पकड़ बना के रखना होगा। कुछ आध्यात्मिक शक्तियों से जोड़ कर रखें। वृषभ राशि, आज का दिन क्या नहीं करना है? आज किसी की चुगली नहीं करनी है, इधर की उधर नहीं करनी है। स्लेटी रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। शिक्षा क्षेत्र में कुछ अवरोध आएंगे आज मिथुन राशि वालों के, मन नहीं लगेगा, कुछ पारिवारिक दिक्कतें परेशान कर सकती हैं।
मिथुन राशि वालों के लिए आज व्यापार में घाटे की भरपाई का दिन है। कुछ बड़ा वर्क ऑर्डर मिल सकता है, कुछ एडवांस मिल सकता है। कहीं आपका धन फंसा था तो आज वापस मिलेगा। आज प्राइवेट सेक्टर में दिक्कतें दूर होंगी। बॉस से पैचअप होगा। आज बॉस के साथ तालमेल बहुत अच्छा रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में वाहन का सुख मिल सकता है। आज विवादों से परे आज अच्छी छवि के मालिक बनेंगे। कोई विशेष महिला मित्र आपकी मदद करेगी। दाम्पत्य जीवन में कुछ उलझने हैं लेकिन उसको आप सुलझा भी सकते हैं। दाम्पत्य जीवन हर लिहाज से आज बहुत अच्छा चल रहा है। मिथुन राशि दिनांक 16 अक्टूबर, लव लाइफ। यह मामला कुछ टफ स्थिति में आ रहा है। एक दूसरे पर अविश्वास बढ़ सकता है। किसी मैटर पर कान के कच्चे होने का खामियाजा भुगतेंगे महिलाएं विशेष रूप से। स्वास्थ्य के मसले पर आज घुटनों की तकलीफ और कुछ सर्जरी की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना है? आज भगवान श्री गणेश को दूर्वा अर्पित कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है मिथुन वालों को? आज किसी पर अति विश्वास से बचना होगा। बैंगनी रंग शुभ है। 77% का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, आर्थिक मजबूती रहेगी। धन की स्थिति बहुत अच्छी है। रुके कार्य आपके बन जाएंगे। पुरानी किसी समस्या का समाधान होगा। आज व्यापार बेहतरीन रहेगा। वाहन का सुख मिल रहा है। आज कोई दोस्त किसी बड़े केस से आपको बाहर निकालेगा। दोस्तों का साथ रहेगा। प्रभाव का बहुत सकारात्मक स्थिति रहेगी। आज का दिन कर्क राशि वालों के लिए गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन का है। प्राइवेट सेक्टर में भी प्रमोशन है। बस मालिकों के साथ थोड़ा सा बॉस के साथ स्थिति को सामान्य करने की कोशिश करिएगा। आज किसी बड़े लांछन से बाहर निकलेंगे। कर्क राशि 16 अक्टूबर। दाम्पत्य जीवन संभालें आज। दोस्तों पर बहुत ज़्यादा भरोसा ना करें। रिश्ते को आप संजोने की कोशिश करें। अनमोल तो होते ही हैं रिश्ते, दो राय कहाँ है। आज लव लाइफ स्थिति सामान्य रहेगी। विवाह की स्थिति बन रही है आज। आज किसी बड़े बुजुर्ग का साथ आपके लव लाइफ को बहुत ब्लेस करेगा। उपाय क्या करना है बताएंगे, स्वास्थ्य जानते हैं। कर्क वालों के लिए बुखार की समस्या आज रहेगी। आज पाँव की तकलीफ थोड़ा सा परेशान कर सकती है। दोपहर के बाद बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना है कर्क वालों को? मन से आज खूब प्रसन्न रहना है।
ये आपके लिए उपाय है। क्या नहीं करना, आज अकेले में नहीं रहना है। सफेद रंग शुभ है, इकहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा आज, किसी बाहरी विवाद के चलते कुछ स्थिति सामान्य नहीं हो पाएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में आज ऊंचाइयां छुएंगे आप, रुके धन की प्राप्ति होगी, सरकारी मशीनरी से उलझन समाप्त होगी। आज प्राइवेट सेक्टर में कुछ गड़बड़ की स्थिति है, धन को लेकर के किसी तरह की उलझन में फंस सकते हैं। कोई दोस्त किसी विशेष मैटर पर आपसे खता खफा कुछ भी कर सकता है, करा सकता है, ध्यान दीजिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, परेशान ना रहिएगा। प्रमोशन के चांसेस बहुत अच्छे हैं। मनचाहे स्थानांतरण के लिए पैरवी करवा सकते हैं। आज सिंह राशि वालों को दिनांक 16 अक्टूबर के दिन लव लाइफ और मैरिड लाइफ पर चर्चा। पहले मैरिड लाइफ, पत्नी के साथ विचारों में विषमता होते हुए भी आज कुछ विशेष उपलब्धि अर्जित कर सकते हैं, लेकिन पति लोग जो सिंह राशि के हैं आज झुकने के लिए तैयार रहे। लव लाइफ मामला बिल्कुल ठीक है, शादी की चर्चा हो सकती है, घूमने टहलने जा सकते हैं आज, गलतफहमियां दूर होंगी। स्वास्थ्य के मामले में आज आंखों की तकलीफ है, पेट की समस्या दोपहर के बाद संभव हो सकता है। उपाय क्या करना चाहिए? गौ माता को प्रणाम करके गुड़ और रोटी दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? अंदर से खुद को कमजोर नहीं करना है और उपाय के लिए माँ दुर्गा का ध्यान करना है। लाल रंग शुभ है, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, समस्याओं से बाहर निकलेंगे, पढ़ाई में मन लगेगा, बिजनेस अच्छा चलेगा, बड़े लाभ के संकेत हैं। विद्यालय के क्षेत्र में विशेष उपलब्धियां मिलेंगी अगर कोई स्कूल चलाता होगा। कन्या राशि दिनांक 16 अक्टूबर प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ मुश्किलात आ रहे हैं, धन फंस सकता है कहीं, बॉस के साथ तू तू मैं मैं हो सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर में स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, सरकारी नौकरी में प्रमोशन के चांसेज हैं। मनचाहे स्थानांतरण के लिए भी आज आप इंतजार कर सकते हैं। दोपहर के बाद कोई खुशखबरी प्रसन्न करेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ रिश्ते में मधुरता आएगी, पति पत्नी आज कहीं घूमने टहलने जा सकते हैं। आज लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जाएगी, एक दूसरे के प्रति कुछ अविश्वास की स्थिति पैदा हो रही है। लव लाइफ में बहुत स्ट्रांग रहने की आवश्यकता है, बहुत सोच समझ करके कदम बढ़ाइएगा। स्वास्थ्य के मामले में बहुत अच्छा समय रहेगा, ऑपरेशन कामयाब होगा, संतान सुख की प्राप्ति की भी संभावना बन रही है। उपाय क्या करना चाहिए आज कन्या राशि वालों को? आज के दिन शहद शिवलिंग पे चढ़ा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज कन्या राशि वालों को किसी पर क्रोध नहीं करना है। गुलाबी रंग शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, रुके कार्य बन जाएंगे, प्रसन्नता की स्थिति रहेगी, धन की बहुत अच्छी स्थिति है। आज तुला राशि वालों के लिए बिजनेस थोड़ा सा संभालना होगा। व्यापार में प्रभाव पड़ रहा है, किसी तरह की सरकारी मशीनरी से उलझन की संभावना बन रही है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए थोड़ी सी मुश्किलें आएंगी आज। नौकरी में आज आ सकती है, कुछ बहस विवाद की स्थिति आती है। गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन के चांसेस आज बहुत गहरे हैं। आज आप पर विश्वास किया जा सकता है। रुके कार्य बन जाएंगे, प्रसिद्धि बढ़ जाएगी, आंखों की समस्या दूर होगी। आज दाम्पत्य जीवन सोसो रहेगा, पति पत्नी के बीच तालमेल संभालने की कोशिश करनी होगी। आज कुछ लेन देन को लेकर के बहस हो सकता है, ससुराल पक्ष से रिश्ता तल्ख रहेगा। आज लव लाइफ बहुत अच्छा रहेगा, लव लाइफ में कोई समस्या दूर दूर तक नहीं है, अपितु आज तुला वाले झुक करके रिश्ते को जोड़ने की कोशिश करेंगे। स्वास्थ्य के मसले पर आज गर्दन की समस्या थोड़ी सी परेशान कर सकती है और बैक की प्रॉब्लम इसी से रिलेटेड रहेगा। आंख और पेट से भी दोपहर बाद थोड़े से जूझते नजर आएंगे। उपाय क्या करना चाहिए आज? किसी बुजुर्ग को दवा का दान करिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज किसी विशेष कार्य को लेकर के ना मत करिएगा। बादामी रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक, दिव्य अनुभव करेंगे आज। रुके कार्य बनने से शिक्षा में मन लगने लग जाएगा। दोपहर के बाद स्वास्थ्य की वजह से कुछ शिक्षा प्रभावित होगी। रात आते आते रेस्ट करना पड़ेगा। व्यापार अच्छा चलेगा। बिजनेस में आज आउट ऑफ टर्न प्रमोशन, अचानक से विशेष लाभ, शेयर सट्टा वालों को खास फायदा होगा आज। अकस्मात धन की प्राप्ति के संकेत बन रहे हैं, लेकिन प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए मुश्किलें आएंगी आज। किस संदर्भ में आएंगी वो जान लीजिए। कोई विशेष कार्य आपसे हो नहीं पाएगा, आज आप फेल होंगे, जिससे प्राइवेट सेक्टर वालों से बॉस के साथ यूं आंकड़ा बन रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर, क्या बात है, दिन बहुत अच्छा रहेगा सरकारी नौकरी वालों को। स्वास्थ्य का लाभ मिलेगा, रुके कार्य आपके बनेंगे, कुछ विशेष उन्नति के संकेत दिखाई देते हैं। वृश्चिक राशि, आज आपके लिए हर लिहाज से आपको कुछ बहुत बड़ा मिलने जा रहा है।
कुछ बहुत बड़ा मिलने जा रहा है। आज वृश्चिक राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन में सुचारुता, संतुलित अवस्था रहेगी। पति पत्नी के बीच का तालमेल कुछ बहुत अच्छा होने जा रहा है। आपका प्रभाव बहुत सकारात्मक रहेगा। आज स्वास्थ्य के मामले में और लव लाइफ के मामले में परेशान रहेंगे, उलझे रहेंगे, दिमाग साए साए करेगा, समझ में कम आएगा और हेल्थ आपका खराब हो सकता है, परेशान हो सकते हैं। वृश्चिक राशि थोड़ा सा उलझन, बैक पेन और पेट से परेशान रहेंगे। क्या उपाय करना चाहिए आज वृश्चिक वालों को? जो भी घर में बड़ा बुजुर्ग है उसके चरणों को छू करके प्रणाम करें। क्या नहीं करना है आज? किसी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के नहीं बोलना। लाल रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनुराशि, आप पर शिक्षा का दबाव बहुत रहेगा। आज ऐसा कुछ महसूस करने जा रहे हैं। पढ़ाई में कम और बाहर की विशेष कार्यों में ज़्यादा मन लगेगा। विद्यार्थियों को सावधान रहना होगा। 16 अक्टूबर धनु राशि, व्यापार अच्छा रहेगा। विदेशी मुद्रा का प्राप्त होना कंप्लीटली दिखाई देता है। आज घाटा कम होगा, वाहन में निवेश कर सकते हैं। स्वास्थ्य थोड़ा सा परेशान करने से प्राइवेट सेक्टर में आज शायद मन ही ना लगे। आज सहज महसूस करेंगे। आज प्राइवेट सेक्टर में नौकरी पर कुछ विशेष बातों को लेकर के आंच आ सकती है। आज का दिन आर्थिक थोड़े से उलझन का रहेगा। धनुराशि, गवर्नमेंट सेक्टर प्रमोशन के चांसेज हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ तालमेल अच्छे से सेट कर लेंगे। आज खान पान पे विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। आज कोई अलग तरह का दबाव भी महसूस कर सकते हैं। धनुराशि, किसी विशेष किए धरे से परेशान हो सकते हैं दाम्पत्य जीवन को लेकर के, और लव लाइफ तो आज जैसे सेपरेट होने की नौबत आ सकती है। किसी अन्य का प्रवेश बुरी तरह से प्रभावित कर रहा है, बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। आज धनु राशि वालों के लिए लव लाइफ बहुत स्मूथ रहेगा। शादी की चर्चा किसी बड़े बुजुर्ग से की जा सकती है। धनु राशि की लड़कियों के लिए आज कई रास्ते विवाह के खुलने वाले हैं। धनु राशि के लिए आज स्वास्थ्य के मामले में थोड़ा सा परेशान होने की, चिंता करने की आवश्यकता दिखाई देती है। हार्ट से आज उलझे होंगे, आज अटैक की संभावना बन रही है। ओवर थिंकिंग ना करें तो बेहतर रहेगा। उपाय क्या करना चाहिए? आज गौ माता को कुछ खिला दीजिएगा प्रणाम करते हुए, और ओवर थिंकिंग नहीं करना है। काला रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
मकर, व्यापार के मामले में दिन जितना अच्छा है, पढ़ाई के मामले में उतना ही बुरा रहेगा। कुछ विशेष बातें मस्तिष्क को झकझोरती रहेंगी, काम बन नहीं पाएगा, मानसिक द्वंद्व से उलझे रहेंगे। क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, ये सब उलझने बहुत बुरी तरह से परेशान करेंगी। आपका आंतरिक बल एकदम से जैसे उलझ सा जाएगा। मकर राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन, गवर्नमेंट सेक्टर मतलब पूरा दिन मिला जुला करके संघर्षपूर्ण ही कहा जा सकता है, लेकिन लव लाइफ बहुत अच्छा रहेगा। लव लाइफ में कोई ऐसी दिक्कत नहीं आएगी जो आपको ज़्यादा परेशान करे, बल्कि आज शादी आदि की चर्चा कर सकते हैं। मकर राशि की लड़कियों के लिए रिश्ते की संभावना प्रबल है। आज स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम रहेगी, हार्ट की प्रॉब्लम दोपहर के बाद संभव हो सकती है। उपाय क्या करना है? आज मकर राशि वालों को चने की दाल का दान करना होगा। क्या नहीं करना आज? आज किसी महिला से अभद्र व्यवहार नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। kumb राशि, पढ़ाई में मन लगेगा, शिक्षा क्षेत्र में आ रही बाधा दूर हो जाएगी। आज मित्र मददगार रहेंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में घाटे की भरपाई कर सकते हैं। कुछ बड़ी उपलब्धि की स्थिति आ रही है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए और प्राइवेट सेक्टर के लिए समस्याएं आ रही हैं। यहाँ पर नौकरी में आज कुछ आंच आ सकती है, नौकरी में कुछ दिक्कतें इस तरह की परेशान करेंगी जो आपके लिए नागवार गुजरे। आज नौकरी पीड़ित हो रही है। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी है। दोपहर के बाद प्रमोशन की भी खबरें आ सकती हैं। जो संघर्ष होगा पहले पहले, ज़्यादा चिंता नहीं। आज दाम्पत्य जीवन बिल्कुल सुचारू ढंग से चल रहा है। दाम्पत्य जीवन में आ रही प्रबल बाधाएं दूर हो रही हैं। आज पति पत्नी के बीच रिश्ता मजबूत हो रहा है और लव लाइफ प्रभावित हो रही है। ब्रेकअप की स्थिति बन सकती है। आज किसी पुरानी बात के को कुरेद करके आज परेशान किया जा सकता है। उपाय क्या करना चाहिए आज आपके लिए? एक प्रयोग सर्वोत्तम रहेगा।
आज शिव का ध्यान करके अगर शिवालय आसपास है तो एक लौंग शिव को अर्पित कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज kumb राशि वालों को? ओवर थिंकिंग नहीं करना है, ओवर एक्सपोज नहीं करना है। ब्राउन कलर शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। और अंतिम राशि मीन, पढ़ाई में मन लग रहा है, शिक्षा क्षेत्र की पुरानी बाधाओं से बाहर आएंगे, मस्तिष्क आज स्थिर महसूस करेंगे आप, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में आ रहे घाटे को आज भर कर सकते हैं, मन प्रसन्न रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर वाले, प्राइवेट सेक्टर वाले आज नौकरी के लिए जद्दोजहद करेंगे। कोई दोस्त आज चीट करने की फिराक में कामयाब हो जाएगा, प्रयास पहले से कर रहा था, कामयाबी आज मिलेगी। लेकिन मीन राशि वालों को आज दाम्पत्य जीवन में मजा आने वाला है। पति पत्नी के बीच रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा, पति पत्नी एक दूसरे के साथ बहुत समर्पित रहेंगे, बहुत प्रसन्न रहेंगे, बहुत मस्त और खुश रहेंगे। उपाय क्या करना है बताएंगे हम आज। पहले ये जान लीजिए कि आज स्वास्थ्य कैसा रहेगा। बैक की प्रॉब्लम, गर्दन की समस्या, कमर, बस। उपाय आज आपके लिए किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी का दान करिएगा। और आज क्या नहीं करना है, दोपहिया वाहन से बड़ी यात्राएं, लंबी यात्राएं मत करिएगा। आसमानी रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तो आज हम आपको बताएंगे ठीक ग्यारह बजे स्पेशल में, दिवाली स्पेशल में, कि महज तीन मिनट में ऐसे वशीकरण कैसे करें। एक बड़ा सनसनीखेज शब्द जो आप सबके दिलों में कौतूहल पैदा कर देता है। तो आइएगा ग्यारह बजे एक खास कार्यक्रम के साथ। अब जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष ख अक्षर, वृषभ छोटा आ, मिथुन रा अक्षर, कर्क छोटा आ, सिंह धा अक्षर, कन्या ट, तुला ज अक्षर, वृश्चिक ड, धनु च अक्षर, मकर पा, kumb का अक्षर और मीन त। आपके अपने शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पे लाल रंग की कलम से लिखना है और अपने पास रख लेना है। चलिए चलते चलते जानते हैं आज की सक्सेस की। तीन बार ओम बुम, बा पे छोटा ऊ की मात्रा म, बुम लिखा हुआ है, बोलकर तीन बार और फिर घर से प्रस्थान करें या घर में ही रहें। मित्रों चलते हैं, लेकिन आप लोग को बता देते हैं, आप हमसे दिनांक सत्ताईस तारीख दिवाली तक गाजियाबाद में मिल सकते हैं और अपने बारे में सब कुछ जान सकते हैं। जल्दी करिएगा, दिवाली का विशेष लाभ लीजिएगा। नमस्कार, have a nice day, take care, Shri Radhe.